जैश्री राधा माधव, सद्गुरुदे भगवान की जैहू, पूज्य श्री सेड़ जी की पुस्तक से विशय, वेराग्य और प्रेम परतिग्या, आपको वही काम करना चाहिए कि जिससे भगवान की प्राप्ती शीग्रो हो, पपीहे की तरा मन में धारना करके द्रड़ प भले ही चले जाएं, प्रंतु भगवत प्राप्ति के साधन, भजन ध्यान एक पल के लिए भी नहीं छूटने चाहिए, भजन ध्यान और सत्संग में त्रूटी क्यों की जाती है, फिर पस्ताने से कुछ भी ना होगा, आपके पास ऐसी कौन सी शक्ति है कि जिससे आप मृत प्राप्ति उसे बच सकते हैं, एतव पपीहे के भाती प्राणों की परवा ना करके प्रण को निभाना चाहिए, पपीहा प्रण कब न तजे, तजे तो तन बेकाज, तन छूटे तो कछू नहीं, प्रण छूटे तो लाजे, यो विचार करके आपको वह काम कभी नहीं भगवान के नाम जब ध्यान और सत्संग का मन में बड़ा जोर रखना चाहिए, सत्संग भजन और ध्यान वेराग्य के बिना नहीं हो सकते, संसार के भोगों से वेराग्य हुए बिना, इश्वर में पून प्रेम नहीं हो सकता, संसार के सुख तथा रुपे किस काम आवें सब कुछ यहीं रह जाएगा यदि भगवान के नाम का जप ना हुआ तो संसार के सुख किस काम के सुख के माथे सिल पड़ो जो नाम हिर्दै से जाए बलेहारी वादुख की जो पलपल राम रटाए शरीर और रुपे यहीं रह जाएंगे आगे चल कर यह आपके किसी काम नहीं आएंगे एतव जब तक इन पर आपका अधिकार है तब तक आप इन से अपनी इच्छा अनुसार काम ले लें इश्वर की प्राप्ती में पुर्शार्थ ही परधान है यो समझकर धन को धूली के समान जान उस असली आनंद में बड़े जोर से लगना चाहिए कि जिससे शिग्र ही भगवान मिले जैश्री राधा माधव